सो गाइस, हमारा ये कैमरा है जो कनेक्टेड है हमारे पीयूई से। ये लैन केबल गया है जो कनेक्ट हुआ है पीयूई स्विच से, और एक केबल आया है जो पीयूई स्विच से हम कनेक्ट किए हैं अपना लैपटॉप। तो हम चलते हैं अपने लैपटॉप पे। लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुके हैं और हम टूल ओपन कर लेंगे, config tool. और उससे पहले आपको आईपी असाइन करना पड़ेगा। Open network and internet setting में जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे इथरनेट पे, चेंज एडाप्टर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इथरनेट पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे T C P I P V four में जाएंगे और यहाँ पे वन की सीरीज में आपको I P assign करना होगा। अगर मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने बताया I P कैसे असाइन करते हैं, तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पे config tool या I P finder tool open कर सकते हैं, दोनों में आपको I P दिखा देगा। C P plus dahua same दिखा देता है I P, और एडिट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे कैमरा हमारा ये शो कर रहा है, कैमरे को सिलेक्ट करेंगे, इनिटराइज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी कैमरा आप इनिटराइज कर सकते हैं। नहीं तो दूसरा तरीका है, आप माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन करेंगे और यहाँ पे आईपी डालेंगे one ninety two dot one six eight dot one dot one zero eight. तो यहाँ पे जो है कैमरे का पेज हमारा ओपन हो गया है। और तो यहाँ पे आपको रीजन सेलेक्ट करना पड़ेगा इंडिया, तो यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया इंडिया। उसके बाद करेंगे नेक्स्ट, यहाँ पे करेंगे टिक, उसके बाद करेंगे नेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पे आपको टाइम सिंक कर लेंगे, फिर करेंगे नेक्स्ट, और उसके बाद फिर यहाँ पे आपको नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे फटाफट नया पासवर्ड बना लेंगे और ईमेल एड्रेस डाल देंगे। सो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर करेंगे नेक्स्ट। तो यहाँ पे जो इनिशियलाइजेशन है कंप्लीट होगा, ये टिक हटाएंगे, ओके करेंगे यहाँ पर। उसके बाद फिर नेक्स्ट कर देंगे, फिर कर देंगे यहाँ पे सेव। तो यहाँ पे आपको यूज़र नेम एडमिन और पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड डाल करके आप करेंगे लॉगिन। तो ये देखिए हमारे कैमरे का पेज ओपन हो रहा है। इसमें समय लगेगा क्योंकि ई फाइल डाउनलोड हो करके फिर चीज़ें होंगी। इसको हम कर देंगे क्लोज और हमें आईपी चेंज करना है तो यहाँ पे हम रिफ्रेश करेंगे। उसके बाद हम कैमरा सेलेक्ट करके सर्च सेटिंग में जाएंगे या ऐसे भी सर्च सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे पासवर्ड जो बनाया था कैमरे का वो पासवर्ड यहाँ पे डाल के करेंगे ओके। उसके बाद कैमरा सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे और यहाँ यहाँ पे जिस सीरीज में आईपी चाहें उस सीरीज में आईपी यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। तो आईपी असाइन करने से पहले आप आईपी चेक कर लीजिए कि वो खाली है आईपी कि नहीं है। उसके बाद यहाँ पे सारी आईपी डालने के बाद ओके करेंगे तो यहाँ पे ग्रीन टिक बन गया है, इसका मतलब आईपी हमारी चेंज हो चुकी है। फिर आ गए अपने स्क्रीन पे, मेन मेन्यू में जाएंगे, कैमरे में जाएंगे और यहाँ पे डिवाइस सर्च पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे कैमरा छत्तीस किया था आईपी तो वो आ गया, इसको सेलेक्ट करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे और सेम पासवर्ड होना चाहिए, जो nvr का पासवर्ड वही आपके कैमरे का पासवर्ड होना चाहिए। तो यहाँ कैमरा ऐड हो गया है, ग्रीन टिक बन के आ गया। और अगर कैमरा बड़ा करते हैं तो कैमरा यहाँ पे चल गया है, देखिए कैमरा चल रहा है।